नमस्कार किसान साथियों, ये है बिल्कुल न्यू लॉन्च पाँच सौ इक्यावन Eicher कंपनी का Tractor है, पचास एच पी कैटेगरी का। काफ़ी शानदार लुकिंग आप Tractor की देख सकते हैं। इसके लुक में कुछ बदलाव किया गया है, इसके ग्राफिक्स बदले गए हैं, ब्रांडिंग्स बदली गई हैं, आगे से इसकी जाली का डिज़ाइन भी थोड़ा सा चेंज कर दिया गया है, आप देख सकते हैं। प्राइस में ही इंक्लूड फैक्ट्री फिटेड बम्पर, इस तरह का कुछ वेट आपको दिया जा रहा है। बॉडी के अंदर हेड लैंप है, हेलोजन टाइप के हैं, एलईडी नहीं है। Eicher साठ साल से अपने ट्रैक्टर्स इंडिया में बेच रही है, तो उसके उपलक्ष्य में ये इन्होंने इस Tractor को यहाँ पर निकाला है। सिक्स स्टार रेटिंग इसे दी है, सॉरी फाइव स्टार रेटिंग इस Tractor को दी है। तो ये है Eicher पाँच सौ इक्यावन five star top model tractor है। इसके बारे में पूरी बात करेंगे। किसान साथियों, अगर बात करें Tractor के इंजन की, तो इसके अंदर आपको 50 एचपी कैटेगरी, 2000 इंजन रेटेड आरपीएम, तीन सिलेंडर, नॉन टर्बो, बत्तीस सौ अट्ठानवे यानी लगभग तैंतीस सौ सीसी का इंजन मिलता है, जिसका बोर 108 एमएम और स्ट्रोक 120 एमएम है। किसान साथियों, Tractor खुद Eicher कंपनी बनाती है, उसी का इंजन इसके अंदर लगा हुआ है। सिम्पसन कंपनी का इसके अंदर इंजन नहीं है, वाटर कूल्ड इंजन है। काफ़ी अच्छा रिलायबल इंजन है, कॉम्पैक्ट साइज़ का, डीजल की खपत भी कम करेगा। Tractor के अंदर आपको माइको बॉश कंपनी का इनलाइन पंप दिया गया है, साथ ही में डबल डीजल फिल्टर और वाटर सेपरेटर भी Tractor के अंदर उपलब्ध है। अगले टायर सात पचास सोलह के दिए गए हैं। अगला वाला एक्सल मतलब फ्रंट एक्सल एडजस्टेबल नहीं है, फिक्स टाइप का फ्रंट एक्सल दिया गया है। Tractor के अंदर डबल एक्टिंग पावर स्टीयरिंग है, दो रोड दी गई हैं, दोनों तरफ एक्चुएटिंग के लिए पावर स्टीयरिंग है। आप दूसरी साइड से भी रोड देख सकते हैं। और पावर स्टीयरिंग में चलने वाले ऑयल का टैंक अलग से दिया हुआ नहीं है, पिछले हिस्से का तेल ही इसके पावर स्टीयरिंग में चलता है। लेकिन काफ़ी अच्छे से फिल्टर लगा हुआ है, हाइड्रोलिक फिल्टर, उसमें फिल्टर होने के बाद ही तेल आपके पावर स्टीयरिंग में आता है। थ्री स्टेज टाइप का ऑयल बाथ टाइप का मतलब गीला वाला एयर फिल्टर दिया गया है, जो कि थ्री स्टेज की क्लीनिंग करता है और प्री क्लीनिंग के साथ आता है। किसान साथियों, Tractor के अंदर आपको टेंडम पंप दिए गए हैं, हाइड्रोलिक का पंप अलग, पावर स्टीयरिंग का पंप अलग, जिससे दोनों ही चीज़ें आपकी मेंटेनेंस फ्री रहती है और इंजन पर भी कम लोड पड़ता है। किसान साथियों, नीचे आपको हाइड्रोलिक ऑयल फिल्टर दिया गया है, जो कि आपके हाइड्रोलिक और पावर स्टीयरिंग के पंप में जाने से पहले तेल को फिल्टर करता है। बैटरी बॉक्स साइड में माउंट किया गया है, काफ़ी शानदार ग्राफिक्स के साथ, यूनिक डिज़ाइन के साथ, Eicher की ब्रांडिंग के साथ। प्लेटफॉर्म लगभग सपाट है, काफ़ी ऊंचे पैरदान है, काफ़ी अच्छी जगह है किसान साथी को ऑपरेट करने के लिए। बात की जाए गियर लीवर्स की, तो side shift gear levers tractor के अंदर दिए गए हैं काफ़ी शानदार तरीके से। एडजस्टेबल सीट है, आगे पीछे ऊपर नीचे और अपने वजन के हिसाब से भी आप इस सीट को एडजस्ट कर सकते हैं, तो किसान साथी को चलाने में कोई भी दिक्कत होने वाली नहीं है। Tractor के अंदर डिफरेंशियल लॉक की सुविधा नहीं है।
पिछले टायर आपको चौदह नौ अट्ठाईस के मिलते हैं, मजबूत रिम दिए गए हैं, काफ़ी शानदार इंडिकेटर और फेंडर्स काफ़ी चौड़े हैं पिछले वाले। काफ़ी शानदार पिछला हिस्सा है, हैवी ड्यूटी का पिछला हिस्सा है, प्लाउ लैंप और पीछे से इंडिकेटर और एक सपोर्ट भी दोनों फेंडर्स के बीच में लगी है, आप उसे भी देख सकते हैं। बात की जाए पिछले एक्सल की तो इसके अंदर आपको इनबोर्ड रिडक्शन टाइप की तकनीक का सीधा वाला पिछला एक्सल दिया गया है, जो कि जीरो ग्रीसिंग पॉइंट के साथ आता है। मतलब पूरा का पूरा पिछला हिस्सा तेल में डूबा हुआ है, आपको इसमें ग्रीस करने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। काफ़ी शानदार हैवी ड्यूटी पिछला हिस्सा बनाया गया है। किसान साथियों, Tractor की लिफ्ट कैपेसिटी 1850 केजी की है, टॉप मॉडल की। बेस मॉडल की 1700 केजी होती है, तो ये टॉप मॉडल है, इसकी 1850 केजी है और काफ़ी शानदार लिंकों के सपोर्ट जैक के रूप में दिए गए हैं। Tractor के अंदर आपको तीन सेंसिंग पॉइंट मिलते हैं आपकी मिट्टी के अनुसार, हाइड्रोलिक पर लगे हुए इम्प्लीमेंट को सेंस करने के लिए तीन सेंसिंग पॉइंट, और Eicher की सेंसिंग भी अच्छी खासी होती है। Tractor के अंदर 43 एच पी, तैंतालीस एच पी की 6 स्प्लाइन 540 आरपीएम वाली पीटीओ लगी हुई है, जो कि 540 स्टैंडर्ड मतलब सिंगल पीटीओ आप ले सकते हैं। ऑप्शन के अंदर आपको मल्टी स्पीड और रिवर्स पीटीओ का ऑप्शन भी Eicher कंपनी 551 में प्रोवाइड करा रही है। ऊपर बैठने के बाद आप व्यू देखिए, काफ़ी छोटा सा स्टीयरिंग व्हील है, स्टाइलिश, कंफर्टेबल। ये यहाँ पर गियर लीवर्स की रीच आप देखिए, काफ़ी शानदार स्पेस है आपके पैर वगैरह रखने के लिए, ऑपरेट करने के लिए। डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिया गया है कुछ एनालॉग क्लस्टर्स के साथ। फुल्ली डिजिटल नहीं है लेकिन मिक्स डिजिटल टाइप का इंस्ट्रूमेंट पैनल आपको मिलता है। यहाँ पर आपको lighting lower beam upper beam में कन्वर्ट करने के लिए राइट हैंड साइड पे हैंड रेस, हाथ से आपके Tractor को एक्सेलरेट करने के लिए एक लीवर, और नीचे आपको पार्किंग और इंडिकेटर के स्विच दिए गए हैं। पार्किंग का स्विच मतलब चारों इंडिकेटर एक साथ ऑन करने के लिए, और ये वाला स्विच आपको इंडिकेटर का मिल जाता है। किसान साथियों, नीचे डैशबोर्ड पे आपको की होल दिया गया है चाबी लगाने के लिए। हर एक चीज़ को किसान साथी की अच्छी रीच के लिए डिज़ाइन किया गया है। यहाँ पर नीचे इंजन को, Tractor को बंद करने के लिए एक पुल एंड लीवर दिया गया है। किसान साथियों, Tractor डुअल क्लच के साथ आता है, सिंगल क्लच का ऑप्शन भी मिल जाता है, लेकिन ये वाला मॉडल डुअल क्लच है। आधा दबाने पर आपका Tractor रुक जाता है, पूरा दबाने पर आपकी पीटीओ पर लगा हुआ इम्प्लीमेंट भी रुक जाता है। काफ़ी शानदार है, डुअल क्लच है। यह है यहाँ पर पीटीओ का लीवर। पीटीओ का अलग से क्लच दिया हुआ नहीं है, पीटीओ ऑपरेट आपके मेन वाले क्लच से ही होती है, और ये पीटीओ की लीवर की मदद से आप आपकी पीटीओ को ऑपरेट करते हैं।
काफ़ी शानदार एक चीज़ इसके साइड में लगी हुई है, ये है मोबाइल चार्जिंग पोर्ट फाइबर के डब्बे के बॉक्स के साथ। इसमें आपको चार्जर भी लगा लगाया मिलता है। यहाँ पर आपको सिर्फ यूएसबी केबल में आपके फ़ोन लगाने की ज़रूरत है, यहाँ पर आपको चार्जर भी लगाने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ यूएसबी केबल लगाइए, आपका फ़ोन लगाइए और इस डब्बे में आप सेफली आपके फ़ोन को रख कर भी चार्ज कर सकते हैं। यह है Tractor का लो हाई का गियर का लीवर। Tractor के अंदर आपको आठ गियर आगे जाने के लिए, दो गियर पीछे जाने के लिए, साइड शिफ्ट, कांस्टेंट मैश और स्लाइडिंग मैश की मिक्स मतलब कॉम्बिनेशन के साथ गियर लीवर्स दिए गए हैं। गियर शिफ्टिंग स्मूथ है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अच्छे से ऑपरेट आप कर सकते हैं। Tractor के अंदर तेल में डूबे हुए डिस्क ब्रेक मिलते हैं। पार्किंग ब्रेक का लीवर भी यहाँ पर एक येलो कलर का, ऑरेंज कलर का आप देख सकते हैं। पोजीशन कंट्रोल, ड्राफ्ट कंट्रोल के लीवर आपके राइट हैंड साइड पे दिए गए हैं 1850 किलो की लिफ्ट कैपेसिटी को कंट्रोल करने के लिए। किसान साथियों, यही सब कुछ था Eicher 551 के बारे में। Tractor की कीमत सात लाख तीस हज़ार रुपये रखी गई है। कीमत फिक्स नहीं होती, मॉडल के जगह के अनुसार कीमतें चेंज होती रहती हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और अपना कीमती सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।